हेलो फ्रेंड्स, आज हम दर्शन शास्त्र के एक और प्रकरण पर बात कर रहे हैं, जो है प्रयोजनवाद या pragmatism. तो आइए बात करते हैं प्रयोजनवाद और इसका शिक्षा में क्या महत्व है इन सभी बिंदुओं पर। सबसे पहले परिचय की बात करते हैं तो प्रयोजनवाद को अंग्रेजी भाषा में pragmatism कहा जाता है, जिसकी व्युत्पत्ति ग्रीक भाषा के शब्द प्रैग्मा से हुई। प्रैग्मा का अर्थ है क्रिया अथवा किया गया कार्य। अर्थात जो pragmatism या प्रयोजनवाद का सिद्धांत है, ये क्रिया आधारित सिद्धांत कहा जाता है। इस विचारधारा में क्रियाशीलता तथा व्यवहारिकता को महत्वपूर्ण स्थान दिया जाता है। यानी किसी भी कार्य का प्रयोजन और उसके आधार पर की जाने वाली क्रिया, क्रिया का पर आधारित जो परिणाम है वो, इन सारे बिंदुओं पर जो बात करता है दर्शनवाद का विचारवादी सिद्धांत, वह है हमारा प्रयोजनवाद। इसमें यह माना जाता है कि पहले क्रिया अथवा प्रयोग होता है और इसके परिणाम स्वरूप विचारों अथवा सिद्धांतों का निर्माण होता है, इसलिए प्रयोजनवाद को प्रयोगवाद भी कहा जाता है। प्रयोजनवादी जो विचारधारा है वो किसी भी कार्य के लिए या किसी भी क्रिया के अस्तित्व पर बल देती है। इसमें प्रयोग करने और प्रयोग से जो परिणाम प्राप्त होते हैं उनके आधार पर नए नियमों, सिद्धांतों या नई विचारधाराओं के निर्माण पर ध्यान दिया जाता है या उन पर बल दिया जाता है। इसीलिए चूंकि इसमें प्रयोग पर आधारित है यह सिद्धांत, इसीलिए इसे प्रयोगवाद भी कहा जाता है। इसके अन्य नाम भी हैं, वो हम आगे बात करेंगे। अगर सरल शब्दों में बात की जाए तो प्रयोजनवाद दर्शन की वह शाखा है जो किसी पूर्व सिद्ध सत्य को स्वीकार नहीं करती। ये पूर्व सिद्ध सत्य को स्वीकार इसलिए नहीं करती क्योंकि ये वर्तमान में किए जाने वाले कार्यों और उनकी क्रियाशीलता पर आधारित सिद्धांत है। इसीलिए यह कार्य को कर कर उसके आधार पर नए सिद्धांत के निर्माण पर बल देता है, पूर्व सिद्ध सिद्धांतों को ही स्वीकार नहीं करता। इसीलिए इसे व्यवहारवाद, अनुभववाद, फलवाद, प्रयोगवाद आदि नामों से भी जाना जाता है। इस विचारधारा में एक और आदर्शवादी मान्यता को चुनौती दी और नवीन स्थापना प्रस्तुत करके यह प्रतिपादित किया कि संसार और सत्य दोनों परिवर्तनशील हैं। जैसा कि हमने इससे पहले वाले आदर्शवाद का जो वीडियो था उसमें देखा था कि आदर्शवादी जो विचारधारा है उसमें आध्यात्मिक मूल्यों को बल दिया गया है और संसार और सत्य दोनों को स्थायी माना गया है, क्योंकि वो सब ईश्वर तक पहुंचने का या ईश्वर तक हमारा जो है तारतम्य बिठाने का एक साधन है, ऐसा आदर्शवाद में माना गया है। जबकि हम दूसरी ओर अगर प्रकृतिवाद की बात करें तो प्रकृतिवाद का भी इसने विरोध किया, क्योंकि इसमें प्रकृतिवाद में माना गया है कि मनुष्य जो है प्रकृति का एक खिलौना मात्र है, यानी वह कुछ नहीं करता, जो भी होता है वो प्रकृति पर आधारित होता है, प्रकृति जैसा चाहे वैसा मनुष्य से कार्य करवा सकती है, इसलिए इसने प्रकृतिवाद का भी विरोध किया। इन दोनों सिद्धांतों को नकारते हुए इसने अपनी बात कही और यह बताया कि न तो किसी आध्यात्मिक मूल्यों का ना ही प्रकृति का निर्माण भाग सत्य के निर्माण में कोई योगदान होता है। सत्य का निर्माण होता है व्यक्ति के द्वारा की जाने वाली क्रियाओं के आधार पर, वो किसी कार्य का जो प्रयोजन होता है उसके आधार पर। यह इस विचारधारा के अंतर्गत माना गया है। आगे बात करते हैं तो प्रयोजनवाद में माना जाता है कि जो संसार, जो विचार या सिद्धांत कल सत्य थे वह आवश्यक नहीं है कि वह आज भी सत्य ही हों। यह इस चीज़ को स्वीकार नहीं करता कि जो चीज़ पहले से सत्य मानी जा रही थी आज हम उसको बगैर किसी प्रूफ के हम सत्य मान लें। यह कार्य करके उसको प्रूफ करके प्रयोगों के आधार पर पुष्ट करके उसको मानने पर बल देता है। पूर्व सिद्ध जो सिद्धांत थे या जो सत्य पहले माने जाते थे वो उनको उसी रूप में स्वीकार करने का विरोध करता है। इस विचारधारा के अनुसार प्रत्येक कार्य का प्रयोजन अथवा क्रिया का मूल्यांकन उसके परिणाम या फल के अनुसार निश्चित किया जाता है। यानी जब कोई कार्य किया जाता है या ये कोई क्रिया की जाती है तो उसके परिणाम स्वरूप उसका जो फल प्राप्त होता है, उसका जो रिजल्ट आता है, उस रिजल्ट के आधार पर यह निर्धारित किया जाता है कि वह क्या सत्य का निर्माण करेगी, किन सिद्धांतों का निर्माण करेगी, कौन-कौन सी विचार नए उत्पन्न करेगी। तो ये सब कार्यों के आधार पर ही जो है वो निश्चित होता है। किसी सत्य या पूर्व निर्धारित या पूर्व में मानी गई विचारधाराओं पर ऐसा आधारित नहीं होता। प्रयोजनवाद यह मानता है कि सत्य सदैव परिवर्तनशील होता है, वह स्थायी नहीं होता। यानी सत्य हमेशा समय और परिस्थितियों के अनुसार बदलता रहता है, इसमें स्थायित्व जो है वो नहीं होता, यह परिवर्तनशील है। संक्षेप में कहा जा सकता है कि जहां एक ओर प्रकृतिवाद प्रकृति केंद्रित है, आदर्शवाद मन केंद्रित है, वहीं दूसरी ओर प्रयोजनवाद मानव केंद्रित है, जिसके अनुसार मानव का निजी अनुभव भी वास्तविकता का केंद्र बिंदु है। तो प्रवर, अब इसके प्रमुख प्रवर्तकों की बात की जाए तो प्रयोजनवाद के बारे में जो मुख्य विचार दिए वो थे जेसीबी पियर्स ने, विलियम जेम्स, शिलर और john deway का नाम इसमें प्रमुख रूप से आता है। और विलियम जेम्स ने प्रयोजनवाद को आदर्शवाद और प्रकृति के बीच की अवस्था माना है। एक डेफिनेशन यहाँ हम बात करते हैं जेम्स प्रेट की, तो जेम्स प्रेट ने अपनी परिभाषा में बताया कि प्रयोजनवाद हमें अर्थ का सिद्धांत, सत्य का सिद्धांत, ज्ञान का सिद्धांत और वास्तविकता का सिद्धांत देता है। अब बात करते हैं प्रयोजनवाद के रूप कितने हैं, फॉर्म्स क्या हैं pragmatism की। तो बेसिकली इसके चार फॉर्म्स हैं। जो पहली है वो है मानववादी प्रयोजनवाद, उसके बाद है प्रयोगवादी प्रयोजनवाद, नामवादी प्रयोजनवाद और चौथा है जैविकीय प्रयोजनवाद। तो पहली बात करते हैं मानववादी प्रयोजनवाद। जैसा कि इसके नाम से ही पता चल रहा है, मानववादी यानी ये मानव के लिए जो चीज़ लाभदायक है, जो कार्य या जो प्रयोजन मानव के लिए लाभदायक है उस पर बल देता है। इसके अनुसार जो मनुष्य के लिए लाभदायक है वही उपयोगी है, चाहे वह धर्म हो, दर्शन हो, या विज्ञान हो, मानव परम साध्य है, वह अन्य सभी साधन मात्र है। ये मानव को सर्वश्रेष्ठ मानते हुए, सर्वोत्तम मानते हुए उसके लाभ की बात करता है कि उसके लिए जो भी क्रियाएं लाभदायक हैं वो सभी मानववादी प्रयोजनवाद के अंतर्गत आती हैं। दूसरा जो इसका रूप है वो है प्रयोगवादी प्रयोजनवाद। यह प्रयोगों पर आधारित है और प्रयोग विज्ञान में होते हैं, इसलिए आधुनिक विज्ञान प्रयोगों पर आधारित माना गया है। इस विचारधारा के अनुसार प्रयोग द्वारा जिसकी जांच की जा सके वही सत्य है, अर्थात यथार्थ जीवन में हम जो कुछ भी करते हैं वह सत्य है और जो अनुभव होता है वही सिद्ध होता है, यही सत्य माना जाता है। तो यानी प्रयोगों के आधार पर जिसको आप पुष्ट कर सकते हैं वही सत्य का निर्माण करेगा, बाकी कोई और विचारधारा नहीं। ये प्रयोगवादी प्रयोजनवाद में कहा गया है। तीसरा जो इसका रूप है वो है नामवादी प्रयोजनवाद। ये वस्तु के अस्तित्व को मानता है। जब हम कोई प्रयोग करते हैं तो परिणाम की ओर ध्यान देते हैं, जिससे हमारा दृष्टिकोण विकसित होता है। इस विचारधारा के अनुसार प्रयोग के परिणाम सदैव मूर्त और स्पष्ट होते हैं, यह विशिष्ट होते हैं तथा वास्तविक अस्तित्व विशिष्ट वस्तुओं का होता है। यह नामवादी प्रयोजनवाद है। और जो चौथा इसका रूप है वो है जैविकीय प्रयोजनवाद, जो जीवों पर बल देता है, जीवों के अस्तित्व पर बल देता है। इससे john deway ने बताया। तो john deway के अनुसार मनुष्य का लक्ष्य परिवेश से समायोजन स्थापित करना है। शिक्षा का एकमात्र लक्ष्य बालक का उसके वातावरण के साथ समायोजन कर संपूर्ण विकास करना है और बालक और उसके वातावरण का समायोजन केवल तभी होगा जब वो कोई क्रिया करेगा, यानी उस वातावरण के साथ अपनी बुद्धि के आधार पर समस्याओं को हल करना और इसके आधार पर उस परिस्थिति के अनुसार समायोजन स्थापित करना, यह जैविकीय प्रयोजनवाद बताता है। आगे बात करते हैं प्रयोजनवाद के मुख्य सिद्धांतों के बारे में। तो पहला इसका सिद्धांत जो है वो सत्य की परिवर्तनशील प्रकृति की बात करता है। मतलब इसमें यह माना गया है प्रयोजनवाद में कि सत्य जो है वह परिवर्तनशील होता है। एक बार जो सत्य स्थापित किया जाता है वो युग युगांतर तक उसी रूप में चलता रहे, यह संभव नहीं है। जैसे जैसे परिस्थितियां और समय बदलता है वैसे वैसे सत्य भी बदलने लगता है और उस सत्य को पुष्ट करने के लिए व्यक्ति को विभिन्न प्रयोगों या विभिन्न क्रियाएं करनी होती हैं। दूसरा सिद्धांत है सत्य का निर्माण उसके परिणाम या फल से होता है। तो ये हमने बात की कि जब कोई क्रिया की जाती है तो क्रिया के बाद हमें परिणाम प्राप्त होता है और इन परिणामों या उस क्रिया के फल के आधार पर ही यह पता चलता है कि नए नियम या सिद्धांत जो बनाए जा रहे हैं वह सत्य हैं या नहीं। तो सत्य का निर्माण केवल तभी संभव है जब आप क्रिया करेंगे और क्रिया के परिणाम स्वरूप आपको जो फल मिलेगा उसकी पुष्टि करने के बाद ही सत्य का निर्माण हो सकता है। तीसरा जो सिद्धांत है प्रयोजनवाद का, वो बात करता है कि समस्याएं सत्य के निर्माण हेतु प्रेरणा के रूप में कार्य करती हैं। मानव के जीवन में अनेक समस्याएं आती हैं और उन समस्याओं का सामना व्यक्ति अपनी बुद्धि के आधार पर करता है और जब ये समस्याओं का सामना करना सीख जाता है तो वह नए विचारधारा, नए सत्य, नए नियम, नए सिद्धांतों का निर्माण करता है। और ये जो समस्याएं व्यक्ति के जीवन में आती हैं ये उसे प्रेरणा देती हैं कुछ नया कार्य करने के लिए, कुछ नई क्रिया करने के लिए, और जब नई क्रिया होती है तो नया परिणाम भी सामने आता है।
नेक्स्ट जो सिद्धांत है प्रयोजनवाद का, वो उपयोगिता के सिद्धांत पर बात करता है कि अगर कोई कार्य व्यक्ति के लिए उपयोगी है तो ही वह कार्य किया जाता है। अगर व्यक्ति को किसी कार्य की कोई उपयोगिता महसूस नहीं होती या कोई कार्य व्यक्ति के लिए लाभदायक नहीं है तो व्यक्ति उस कार्य में, उस कार्य को करने में विश्वास नहीं करता। यह प्रयोजनवाद का अगला सिद्धांत है। आगे बात करते हैं सामाजिक व जनतांत्रिक दृष्टिकोण में विश्वास रखता है प्रयोजनवाद। समाज में सामाजिक मूल्यों का निर्माण कैसे होगा, नए नए समाज के लिए नए सत्यों का, नए नियमों का, नए सिद्धांतों का निर्माण कैसे होगा, जनतांत्रिक दृष्टिकोण किस प्रकार विकसित किया जा सकता है, इन सभी बातों में प्रयोजनवाद अपना विश्वास रखता है। नेक्स्ट जो सिद्धांत है वो बात करता है निश्चित लक्षण व मूल्यों का विरोध करने की, यानी जो चीज़ एक बार स्थापित की जा चुकी है या मूल्य जो एक बार स्थापित किए जा चुके हैं वह वही रहेंगे, नए मूल्यों का उसमें किसी भी प्रकार से कोई समावेशन नहीं होगा। इस बात का प्रयोजनवाद विरोध करता है। वह बताता है कि व्यक्ति के अंदर जैसे जैसे क्रियाएं करी की जाती हैं व्यक्ति के द्वारा, उसी के आधार पर उसमें नए नए लक्षणों और नए नए मूल्यों का आ, समावेश होता चलता है और वो अपने आप को बेहतर बनाता चलता है उन क्रियाओं के आधार पर। नेक्स्ट जो सिद्धांत है वो बताता है कि मानव शक्ति बहुत महत्वपूर्ण है, मानव सभी शक्तियों का एक केंद्र है और मानव के हाथ में वो सभी कार्य संभव हैं। अगर वो क्रिया पर आधारित कोई कार्य करता है, यानी क्रिया करता है किसी भी लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए, तो उसे परिणाम अवश्य रूप से प्राप्त होगा। प्रयोजन होगा तो परिणाम मिलेगा। तो यह मानव में अंदर वह असीम क्षमता है जो वह क्रिया के आधार पर अपने मन चाहे परिणाम को प्राप्त कर सकता है। नेक्स्ट जो सिद्धांत है वह वर्तमान में भविष्य में विश्वास की बात करता है। वर्तमान पर आधारित है, यह भूतकाल की कोई बात नहीं करता। यह बताता है कि आपने जो भी कार्य किया है वो, या आप जो वर्तमान में क्रियाएं कर रहे हैं वो भविष्य में आपके सत्य के निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिकाएं निभाएंगी। जो पूर्व में हो चुका ये उनकी कोई बात नहीं करता है। और अंतिम जो इसका सिद्धांत है वह है सामाजिक परंपराओं प्रथाओं का विरोध करना। तो प्रयोजनवाद चूंकि वर्तमान पर आधारित होता है, नए वैज्ञानिक दृष्टिकोण और पृष्ठभूमि पर आधारित होता है, क्रियाओं और उसके परिणाम पर आधारित होता है, इसलिए यह पुरातन समय से चली आ रही सामाजिक रूढ़ियों और कुप्रथाओं का विरोध करता है। ये नई चीज़ों को अपनाने पर, नए सिद्धांतों और नियमों को अपनाने पर बल देता है। आगे बात करते हैं प्रयोजनवाद की शिक्षण विधियों की। तो यह परंपरागत शिक्षण विधियों को अस्वीकार करता है। प्रयोजनवाद के अनुसार शिक्षण पद्धति ऐसी होनी चाहिए जिससे बालक प्रसन्नतापूर्वक जो कुछ भी सीखे स्वयं ही सीखे। स्वयं सीखना मतलब खुद करके सीखना, बच्चा खुद कार्य करे और उस कार्य के आधार पर खुद सीखे, अनुभव अपने अनुभवों के आधार पर सीखे और अपने जीवन में आने वाली परिस्थितियों का डटकर मुकाबला कर सके।
यह विचारधारा करके सीखने या लर्निंग बाय डूइंग पर जोर देती है और प्रयोजनवाद विभिन्नताओं में एकता के सिद्धांत पर विश्वास करता है कि आपके पास विभिन्न परिस्थितियाँ हों लेकिन आप उन सबसे एक परिणाम पर पहुँचें, इस बात पर यह विश्वास रखता है। प्रयोजनवाद ने कई सारी शिक्षण विधियाँ दी, लेकिन जो प्रमुख शिक्षण विधि दी है प्रयोजनवाद द्वारा दी गई वो project method है या प्रयोजना विधि है। इसे परियोजना विधि भी कहते हैं क्योंकि इसमें यह माना गया है कि कोई भी प्रोजेक्ट के रूप में जब बच्चा कार्य करता है तो वो उस कार्य के सभी चरण स्वयं अपनी बुद्धि के आधार पर पार करता है, स्वयं उस उस समस्या को हल करने की कोशिश करता है और वो प्रोजेक्ट में सफलता प्राप्त करता है और उसके आधार पर वो परिणाम तक पहुंचता है। तो ये प्रमुख विधि जो है ये प्रयोजनवाद द्वारा दी गई है, project method. इसे john deway के शिष्य किलपैट्रिक ने दिया था। इस विधि में शिक्षण शिक्षक कार्य नहीं करता बल्कि बालक स्वयं करके सीखता है। शिक्षक का कार्य केवल इतना ही है कि वह बालक के सामने ऐसी परिस्थितियों को उत्पन्न करे जिससे वह समस्या को पहचान ले, और एक बार अगर वो समस्या पहचान लेता है तो उसका समाधान भी वो करने लगता है। इसमें ज्ञान के संकलन को महत्व दिया जाता है। इसमें माना जाता है कि ज्ञान टुकड़ों में नहीं बांटना चाहिए। आगे बात करते हैं प्रयोजनवाद में शिक्षक का क्या स्थान है। तो प्रयोजनवाद में शिक्षक का बहुत महत्वपूर्ण स्थान है। शिक्षक को छात्र के बराबर अध्ययन करने के लिए कहा गया है, क्योंकि अगर शिक्षक बराबर निरंतर अध्ययनशील रहेगा तो वह नए नए प्रयोग करेगा और जब नए प्रयोग करेगा तो नई समस्याओं का समाधान करने के नए तरीके उसके सामने आएंगे और वो तरीके अपने बच्चों तक पहुंचा पाएगा, उनको कुछ नया सिखा पाएगा। शिक्षक छात्रों में सहानुभूतिपूर्ण व्यवहार, सामाजिक आदतें, सामाजिक रुचियां, सामाजिक अभिवृत्तियों का आदि का विकास कर सकता है, क्योंकि ये उसके अंदर क्षमता है कि वो बालक को परिस्थितियों के अनुसार ऐसी क्रियाएं करवाए जिसके ऐसी क्रियाओं के आधार पर बच्चे के व्यवहार में परिवर्तन आए, वो सहानुभूतिपूर्ण व्यवहार करे, समाज में रहना सीखे, सामाजिक आदतें सीखे, सामाजिक रुचियों और अभिवृत्तियों का ध्यान रखते हुए अपना विकास कर सके। बालक को यही सामाजिक परिवेश प्रदान करना, शिक्षक की उपयुक्त विधि को अपनाना, ये शिक्षक की योग्यता के ऊपर निर्भर करता है। शिक्षक का मुख्य कार्य है छात्र में चिंतन की योग्यता उत्पन्न करना और स्वयं के ज्ञान को उस पर ना थोपना। यानी इस विचारधारा के अंदर शिक्षक अपना जो सीखा हुआ ज्ञान है वो एज it is बच्चों को याद करने के लिए नहीं कहता, या ये रोट मेमोराइजेशन का विरोध करते हुए कहता है कि बच्चा जब अपने अनुभवों के आधार पर स्वयं किसी कार्य को करके सीखता है तो उसका ज्ञान स्थायी ज्ञान होता है। इसलिए छात्र के अंदर चिंतन की योग्यता के विकास पर यह बल देता है और यह कार्य शिक्षक को करना चाहिए। इसी के साथ शिक्षक के तीन उत्तरदायित्व भी इसमें बताए गए हैं। पहला, अनुभव के लिए सामाजिक परिस्थितियों को सरल रूप में प्रस्तुत करना। जब वह सामाजिक परिस्थितियों को सरल रूप में प्रस्तुत करेगा तो बालक अपनी क्षमता के अनुसार कम समय में उनसे ज़्यादा से ज़्यादा ज्ञान अर्जित कर सकेगा। दूसरा जो उत्तरदायित्व है वह है सामाजिक अनुभवों को आदर्श व शैक्षिक अनुभव के रूप में प्रस्तुत करना। जो भी अनुभव है उन्हें आदर्श रूप में अगर प्रस्तुत करेगा शिक्षक तो बच्चा उसके आधार पर स्वयं नए अनुभवों का निर्माण कर सकेगा, नए अनुभव कर सकेगा। और तीसरा है शिक्षक का कार्य छात्रों के सम्मुख सामाजिक अनुभवों को संतुलित रूप में प्रस्तुत करना होता है।
आगे बात करते हैं हम प्रयोजनवाद में अनुशासन की। तो प्रयोजनवादी जो है वो बाह्य अनुशासन या शारीरिक दंड का विरोध करते हैं। उनके अनुसार अनुशासन सामाजिक समझदारी पर आधारित होना चाहिए, ऐसा उसमें माना गया है। आत्म अनुशासन छात्र के चरित्र की नींव है। अनुशासन में स्वतंत्रता का महत्वपूर्ण स्थान है। अब ये स्वतंत्रता शिक्षक को भी होनी चाहिए और विद्यार्थी को भी होनी चाहिए। विद्यालय में छात्र व शिक्षक सभी को स्वतंत्रता होनी चाहिए। स्वतंत्रता सच्चे अनुशासन का आधार है, क्योंकि सच्चा अनुशासन बाहर से थोपा नहीं जाता। जब व्यक्ति को खुद ही या बालक को स्वयं पता चल जाता है कि उसे खुद कैसे अनुशासित रहना है, तो उसे बाहर से अनुशासन स्थापित करवाने की शिक्षक को कोई आवश्यकता नहीं होती। तो ये आत्म अनुशासन पर बल देने वाला विचारधारा है प्रयोजनवाद। इसमें अनुशासन का एक मनोवैज्ञानिक आधार माना गया है और वह यह है कि अनुशासित होने से व्यक्ति सभी प्रकार के व्यक्तिगत और सामाजिक कार्यों को कुशलता से कर सकता है। अगर वह समय का पाबंद है, किसी भी कार्य को नियमों के आधार पर करता है, अनुशासन में रहते हुए करता है, तो व्यक्तिगत और सामाजिक रूप से किसी भी कार्य को कुशलता के साथ व्यक्ति कर सकता है, ऐसा प्रयोजनवाद में माना गया है। आगे बात करते हैं विद्यालय की। तो प्रयोजनवाद के अनुसार विद्यालय एक सामाजिक संस्था है जहां बालक सामूहिक जीवन का वास्तविक अनुभव प्राप्त करता है। और john deway ने विद्यालय को समाज का लघु रूप माना, क्योंकि इसमें बहुत सारे जो फैक्ट फैक्ट्स होते हैं वो हमें स्कूल में सीखने को मिलते हैं। हम लोगों के साथ कम्युनिकेट करते हैं, अपने साथियों के साथ रहते हैं, शिक्षक के साथ हमारा व्यवहार कैसा है, किन परिस्थितियों में हम अध्ययन करते हैं या नई नई परिस्थितियां जो हमारे सामने आती हैं उनके आधार पर हम अपनी क्रियाओं को किस प्रकार निर्धारित करते हैं और उन क्रियाओं को करके कैसे हम परिणाम तक पहुंचते हैं, ये सभी बातें प्रयोजनवाद में बताई गई हैं स्कूल के रोल को बताते हुए। इस प्रकार बालक की शिक्षा के लिए विद्यालय सबसे उपयुक्त साधन है। ध्यान देने की बात यह है कि प्रयोजनवाद के अनुसार स्कूल केवल बालक की शिक्षा का केंद्र नहीं है, बल्कि सामुदायिक जीवन का भी केंद्र है। इसमें समुदाय या समाज की महत्व को भी इन्होंने स्वीकार किया है। तो ये आज का हमारा टॉपिक था प्रयोजनवाद पर, और प्रयोजनवाद का शिक्षा में किस प्रकार उपयोग किया जाना चाहिए या होता है, और शिक्षक अनुशासन, शिक्षण विधियाँ कौन-कौन सी हैं जो प्रयोजनवाद पर आधारित हैं, वो आज की हमने इस वीडियो में बात की। अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर कीजिए, मुझे कमेंट करके अपने व्यूज़ बताइए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। एक टॉपिक के साथ फिर दोबारा मुलाकात होगी। धन्यवाद।